हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Shobha Khushi Vlog में। आज हम बनाने वाले हैं Holi special gujiya, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के संग। देखिए यहाँ पर हमें क्या-क्या सामान चाहिए वो देख लीजिए। हमने एक चम्मच ली है छोटी वाली हरी सौंफ और यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट, उनको काट लिया है, जैसे बादाम, काजू और किशमिश हमने साबुती लेने हैं। एक कटोरी लेना है हमने नारियल का बुरादा, ये बिल्कुल बारीक वाला है। और एक कटोरी लेना है मावा, मावा थोड़ा भर कर है, यानी कि 250 ग्राम के करीब मावा है। और यहाँ पर ली है एक कटोरी हमने सूजी, और जिस कटोरी से हमने देखिए सूजी वगैरह नापी है उसी कटोरी से डेढ़ कप यहाँ पर हमने ली है पीसी हुई चीनी। अब देख लेते हैं इन सभी सामान के लिए हमें मैदा कितना चाहिए। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम मैदा लिया है और इसमें हमने डालना है दो चुटकी सोडा, ज़्यादा नहीं डालना है नहीं तो आपकी गुजिया फट जाएंगी। यहाँ पर ये सोडा डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें हमने डालना है दो बड़ी चम्मच घी। 250 ग्राम में दो बड़ी चम्मच घी बहुत होता है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है नहीं तो हमारी गुजिया फट जाएंगी। अब इसको भी हमको अच्छे से मसल लेना है और देखिए आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा घी बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पर जब आप ऐसे आटे को हाथ में लेंगे ना तो इस तरह से लड्डू जैसा बच जाएगा और जब आप इसको छोड़ेंगे तो ये फूटेगा नहीं, तो यानी कि घी बिल्कुल सही है। अब हमको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका बिल्कुल टाइट डो लगाना है। टाइट डो लगाना है लेकिन साथ में उसमें कोई दरारें नहीं होनी चाहिए, यानी कि बिल्कुल आटा चिकना होना चाहिए। सारी दरारें आपको अंदर की तरफ इसकी फोल्ड कर देनी है और टाइट होना चाहिए बिल्कुल, नहीं तो गुजिया हमारी आटे की तरह मोटी-मोटी हो जाएंगी, जैसे रोटी होती है वैसी हो जाएंगी। अब हमको गूंथने के बाद इसको 10-15 मिनट के लिए ढक के रख देना है। अब जब तक आटा होगा तब तक हम मसाला बना लेते हैं। यहाँ पे हमने कढ़ाई चूल्हे पे चढ़ा दी है और इसमें हमने दो बड़ी चम्मच घी डालना है और कढ़ाई मोटे तले वाली लीजिए क्योंकि हमें सूजी भूननी है और पतले तले वाली होगी तो सूजी जल जाएगी। और बिल्कुल हल्की आंच में हमने इसे भूनना है, सूजी को काला नहीं पड़ने देना है, वो देखने में भी अच्छी नहीं लगती है और काली तो पड़ जाएगी लेकिन कच्ची रह जाएगी। तो सूजी भून लेते हैं। अब सूजी के साथ साथ हमें और चीज़ भी भूननी है। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें डालेंगे सौंफ, सौंफ डाल देंगे, उसको थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद वो चीज़ डालेंगे जिसको हमको थोड़ा कम भूनना है, यानी कि काजू और बादाम कटे हुए हैं, इनको भून लेंगे। इनको अलग से तेल में भूनने की ज़रूरत नहीं है, इसमें भी भून जाते हैं। घी हमारा पड़ा ही है तो साथ में ये भून जाएंगे। और जब ये भून जाएंगे इसके बाद हम इसमें डाल देंगे यहाँ पर नारियल। नारियल थोड़ा उससे कम भूनना होना है तो हमको इसी सीक्वेंस में डालना है, जो ज़्यादा भूनना है उसको पहले, जो थोड़ा कम कम भूनना है उसको बाद में। यहाँ पर हमने मावा भी डाल दिया है। मेरा तो घर पे बना हुआ मावा है तो मुझे पता है ये बिल्कुल ठीक ही है। यदि आप बाज़ार से मावा ला रहे हैं तो पहले आपको एक दूसरी कढ़ाई में इसको अच्छे से गर्म करके पिघला लेना है और थोड़ा सा टेस्ट कर लेना है, ये कड़वा तो नहीं हो रहा है, ये ख़राब तो नहीं है करके। और यदि आप डायरेक्ट ये मसाले में डाल देंगे तो हो सकता है आपकी गुजिया यदि मावा ख़राब होगा तो ना गुजिया कड़वी हो जाती है। तो यहाँ पर हमने देखिए इसमें किशमिश भी डाल दी है। तो हमेशा मावा आप चेक करके ही डालें और अलग से पिघला के डालें, उसमें अच्छी खुशबू आनी चाहिए और टेस्ट करके देख लीजिए, टेस्ट भी अच्छा होना चाहिए, तो ये आपकी गुजिया अच्छी बनेगी। यहाँ पर हमारा ये बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हमने इसमें चीनी डालनी है, लेकिन चीनी हम तब डालेंगे जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। यहाँ पर ये देखिए अब हमारा थोड़ा ठंडा हो गया तो हम इसमें ये पिसी हुई चीनी भी ऐड कर दे रहे हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। यदि आप चीनी ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर आप एक बार टेस्ट करके देख सकते हैं आपकी चीनी परफेक्ट है या कम ज़्यादा है, तो आप और ऐड कर सकते हैं। तो मेरी तो ठीक ही है। अब हम आटा देख लेते हैं। यहाँ पर अब हमने आटे को बिल्कुल भी इधर से उधर नहीं करना है, ये अभी हमने बिल्कुल सेट करके रखा है। यदि अब आप इसको दोबारा गूँदेंगे तो इसमें सिलवटे टाइप की पड़ जाएंगे और फिर आपकी जो लोई है ना इसमें दरारें आ जाएंगी। तो बस आपको उठा उठा के इसकी लोइयाँ बना लेनी है। तो मैं सारी लोइयाँ पहले बना लूँगी, उसके बाद गुजिया बनाना शुरू करेंगे। जब हमारी सारी लोइयाँ बन जाएंगी तो इसको बेल लेते हैं। देखिए जब आप आटा सख्त गूँदेंगे और सख्त के साथ साथ सॉफ्ट भी होना चाहिए, तो देखिए आप इसको कितना ही बेल लीजिए ये फटेगा नहीं, कितने ही ज़ोर से बेल लीजिए तो आटा ऐसा होना चाहिए तो आपकी गुजिया बिल्कुल अच्छी। यदि आप ज़्यादा पानी डाल देंगे और सॉफ्ट सॉफ्ट फटाफट आटा लगा देंगे तो गुजिया ख़राब हो जाती है और रोटी की तरह हो जाती है मोटी मोटी सी। यहाँ पर हम इसमें मसाला भर देते हैं और पहले किनारे पे आप थोड़ा सा पानी लगा लीजिए या जो मैदे का घोल होता है आपने बना रखा है तो वो लगा लीजिए। और सबसे पहले मैं गुजिया बनाऊंगी वो हाथ से बनाऊंगी और हाथ से किस टाइप से बनेगी वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए यहाँ पर आपने सब चिपका लिया है, इसको ऐसे करके रोल करना है। आप स्लो मोशन में लगा के देख सकते हैं मैंने किस तरह से बनाया है। बहुत इजी होती है और ये मशीन की अपेक्षा जल्दी बन जाती है। यहाँ पर देखिए हमारी गुजिया बिल्कुल रेडी हो गई है। अब दूसरी मैं आपको बताती हूँ, दूसरी आप किस टाइप से बना सकते हैं। आप यहाँ पर एक मशीन ले लीजिए, उसमें आप इसको फैला लीजिए और किनारे पे पानी लगा लीजिए या आपने मैदे का घोल बनाया वो लगा लीजिए, ठीक है। अब इसमें हम मसाला भर देते हैं। इसको बनाना भी इजी होता है, लेकिन इस ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। यहाँ पर देखिए ये हमारी दूसरी भी बिल्कुल रेडी हो गई। तो दूसरी आप इस तरह से बना सकते हैं, आप हाथ से बना लीजिए या इस तरह मशीन से बना लीजिए। एक और बताती हूँ मैं, उससे भी आप बना सकते हैं यदि आप इन दोनों टाइप से नहीं बनाना चाहते हैं तो। देखिए यहाँ पर हमने ये बेल लिया आटा, यहाँ पर किनारे पे हम पानी लगा दे रहे हैं और हमने मसाला बीच में भर देना है। और मसाला किनारे पे आया तो उसको बीच में इकट्ठा कर लीजिए और इनको चिपका लीजिए। यहाँ पर यदि आप आपके पास जिससे वो फॉर्क होता है ना, जिसे हम कांटा भी बोलते हैं, तो उससे आप इसमें डिजाइन लगा लीजिए ऐसे करके।
और पलट के दूसरी साइड से भी बना लीजिए। ये गुजिया हमारी थोड़ा सा बड़ी बनती है। यहाँ ये मैंने आपको तीन तरह की बता दिया कि आप कैसे बना सकते हैं। आप इनमें से किसी तरह भी बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मेरी सारी गुजिया रेडी हो गई हैं। अब इनको तल लेते हैं। तलने के लिए आप तेल, घी कुछ भी ले सकते हैं। और जब ये थोड़ा सा इसको ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं तलना है, लो फ्लेम रखिए। ज़्यादा हाई फ्लेम में बाहरी बाहर से पक जाएँगे, अंदर से ये कच्ची रह जाएँगी। तो अब इसी तरह से हम एक एक करके सभी डाल लेते हैं और इनको तल लेते हैं। यहाँ पे मैंने घी लिया है तो घी में थोड़ा सा बुलबुले निकल आते हैं ऊपर को। और जब ये थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा, देखिए सारे बुलबुले बैठ जाएँगे। और इसी तरह पलट पलट के हमको सारी गुजिया पका लेनी है। और जैसे इनका कलर थोड़ा सा गोल्डन हो जाएगा ना, इसके बाद हमने इसको निकाल लेना है, ज़्यादा नहीं जलाना है क्योंकि लो फ्लेम में बना रहे हैं और बहुत पतला है बाहर का कवर तो ये जल्दी से पक भी जाएगी। और इसको निकालने के लिए हमने एक झाला टाइप का लेना है, जो थोड़ा सा चौड़े छेद वाला होगा। इसको यूज़ करने से होता क्या है कि हमारी एक ही बार में सारी गुजिया निकल आती हैं और तेल और एक्स्ट्रा घी भी नहीं निकलता है बाहर। यहाँ पर देखिए हमारी एक भी गुजिया तेल में खुली नहीं है। इसी तरह से आप भी बनाएँगे तो आपकी गुजिया भी ऐसी परफेक्ट बनेंगी। यहाँ पर हमारी सारी गुजिया बन के तैयार हो गई। एक गुजिया मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कैसी बनी है और देखिए कितनी सॉफ्ट बनी कि हाथ लगते ही खुल गई है और फिर भी तेल में नहीं फटी है। तो इस होली आप भी इसी तरह से बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। यदि आप भी एकदम परफेक्ट मेजरमेंट से गुजिया बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल में लाइक और सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें और आगे आने वाली videos के लिए बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं दूसरी एक अच्छी सी वीडियो के संग, तब तक के लिए ओके बाय।